तो गाई यहां पर फिर से हम ये छोटी खतली में पिडे में एक एक ये डिजाइन लेकर आए हैं जिसकी यहां पर हमने पहली रशी प्रत और यह जो ताए हैं यह यह तक लात सिंटर नही निकाल आएं". यह हमारी simple design है, यहां पर हमारी लहरे बनेगी और यहां पर हमारा फूल बनेगा, वापस यहां लहरे बनेगी, वापस यहां फूल बनेगा, और आखिर में लहरे जहा तक continue होती है, वहाँ continue चलेगी, तो guys, यहां पर हम देखते है क्यामने पहली रसी किस तरह से लिए, सबसे पहले शुरुआत में पहली रसी में हमने क्या कि तीन रसी दबाई एक रसी उठाए तीन रसी दबाई यहां पर हमारा फुल बनेगा फिर आगे यहां तीन रसी उठाए तीन रसी दबाई एक रसी उठाकर तीन रसी दबाई वापस तीन रसी उठाए तीन रसी दबाई और ए एक रसी उठा ले यहां तक हमारे ताने खतम होते हैं अगर आपके ताने यहां ज्यादा है तो आपको यह वाली सीक्वंस का ध्यान में रखना है यहीं सीक्वंस आगे हमारे कंटीन्यू चलेगी आगे यहां क्या होगा तीन रसी दबेगी फिर तीन रसी उठेगी और फिर य कि आपके ताने आते हैं वहां तक आपको यह सिख्वंस का ध्यान रखना है और यही सिख्वंस में को डिजाइन कन्तिन्यू खरने गाईट चलिए अब यहां पर हम क движ re रसी लेते हैं तो अभी यहां पर हमने दो नंबर की रसी कंप्लेट की है तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की एक रसी उठा ले फिर तीन रसी दबाई एक रसी उठाई वापस तीन रसी दबाई वापस तीन रसी दबाई और यह वाली पांच रसी फिर यहां तिन रसी दबा कर एक रसी उठाए फिर तिन रसी दबाए तिन रसी उठाए और यहां पांच रसी दबाए फिर यह वाली पांच रसी उठाए और तिन रसी दबाए तो इस तरह से यह रसी हमने कंप्लेट की है अब यहां पर हम हमारे अगली रसी लेंगे तो अभ फिर तीन रसी दबाई और एक रसी उठाई वापस तीन रसी दबाई फिर तीन रसी उठाई और यहां पर एक रसी दबाई और यहां पर एक रसी दबाई और यहां पर एक रसी दबाई और यहां पर यह वाली जो तीन रसी उठाई और तीन की लहर चलेगी उसके बाद वाप तो इस तरह सी यह रसी अमने कंप्लेट की है अब यहां पर हम घंपलेट की फिर तिन रसी दबाई, एक रसी उठाई, तिन रसी दबाकर तिन रसी उठाई, फिर एक रसी दबाई, तिन रसी उठाई, तिन रसी दबाकर तिन रसी उठाई, फिर यहाँ पर एक रसी दबा ले, तो इस तरह से यह रसी हमने कंप्लेट की है, अब यहाँ पर हम हमारे अगल फिर यहां पर पांच रसी उठाई और यहां पर फिर प्राशी उठाई है ऐसे तो 6 नमबर के रासी के मारी नेय। अब यहां पर हमने हमारी और प्राशी कहां पर झाले हैं। फिर तिन रसी उठाए तिन रसी दबाए फिर एक रसी उठा का तिन रसी दबाए फिर तिन रसी उठाए तिन रसी दबाए एक रसी उठा का तिन रसी दबाए फिर तिन रसी उठाए तिन रसी दबाए एक रसी उठा का तिन रसी दबाए आखिर में दो रसी उठा ले तो इस ररसी दबाइ 1 ररशी उठाए फिर 5 ररशी दबाइ का तिन ररसी उठा लें अब यहां पर हम hemmar अगली ररसी लें यही वाला फूल हमारा यहां पर बनेगा इसलिए यहां पर हमने एक रसी दबाई है और इसी के साथ ही फूल बनना हमारा स्टार्ट हो गया अब वापस यहां हमने तीन रसी उठाए तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाए फिर तीन रसी दबाई और तीन रसी उठाए यहां पर एक रसी दबाई और यह जो एक रसी दबाई है इसके साथ ही यहां पर यह चोटा वाला फुल यहां हमारा आप वापस यहां बनेगा फिर हमने तीन रसी उठाए तीन रसी उठाए तीन रसी उठाए तीन रसी उठाए तीन रसी उठाकर एक रसी दबाई और यहां पर यहां फूरिं करहारे अप्रिष चोने कही तूरतो कि भीकाला दिया देस्कंट थूय मुअ कि आपी थे ये कंप्लेत लिए आधी अगली रिशुतर हम यहां पर घुण खोने अगली यहां पर हम नमबर की एक रसी दबा लेग, इसके साथ है, ये वाला छोटा फूल यहाँ पर हमारा कंप्लिट हो गया है, फिर बापस यहाँ पर हमने तीं दशी उठाइजे, तीं दबाइं फिर एक रसी उठाए, तीन रसी दबाए, तीन रसी उठाकर एक रसी दबाए, फिर तीन रसी उठाए और दो रसी दबा ले, तो इस तरह से ये रसी हमने कंप्लेट की है, अब यहाँ पर हम हमारे अगली रसी लेंगे, तो अभी यहाँ पर हमने दस्वे नंबर की रसी कंप् फिर यह वाली पांच रसी दबाई और तीन रसी उठाई फिर तीन रसी दबा कर एक रसी उठाई फिर तीन रसी दबाई पांच रसी उठाई आखिर में तीन रसी दबा ले तो इस तरह यह रसी हमने कंप्लेट की है अब यहां पर हम हमारे अगली रसी लेंगे तो अभी यहा सब्सक्राइब। तीन रसी दबाकर एक रसी उठाए तीन रसी दबाए फिर यहाँ पर तीन रसी उठा लिए फिर आगे पांच रसी दबाए और पांच रसी उठाए फिर तीन रसी दबाए एक रसी उठाए तीन रसी दबाए तीन रसी दबा लिए तो इस तर रसी यह रसी हमने कंप्लेट की ह अब यहाँ पर हम हमारे अगली रसी लेंगे तो अभी यहाँ पर हमने 13 नंबर की रसी कंप्लेट की है तो हमने शुरुआत में क्या कि है सबसे पहले शुरुआत की 2 रसी उठा ले फिर 3 रसी दबाए, 3 रसी उठाए और येवाले 1 रसी दबाए फिर यहाँ 3 रसी उठाए, 3 रसी दबाए और 1 रसी उठा ले वापस 3 रसी दबाए, 3 रसी उठाए 3 रसी दबाए, 3 रसी दबाए कर 3 रसी उठाए फिर 1 रसी दबाए, 3 रसी उठाए 3 रसी दबाए, 3 रसी दबाए फिर 3 रसी दबाए, 3 रसी उठाए तो इस तरह यह रसी हमने कंप्लेट की है अब यहां पर हम हमारे अगली रसी लेंगे तो अब यहां पर हमने 15 नमर की रसी कंप्लेट की है तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की एक रसी दबाले फिर यहां पांच रसी उठाए और यह वाली पांच रसी दबाले फिर तिन रसी उठाकर तिन रसी दबाई और एक रसी उठाए फिर तिन सबसे पह सेब aan स ini दबाए था इस तरशी इंटाई वा मने इन कंपलेट की है अब यहा पर हुम हमारी अगली सब आपर कर देशन की है तो आं लुँआंगे अ मतल ने स्बहूं हबनी अroneों 14 देशन आखिर में दो रसी उठा ले तो इस तर रसी ये रसी हमने कंप्लेट की है अब यहां पर हम हमारे अगली रसी लेंगे तो अभी यहां पर हमने 17 नंबर की रसी कंप्लेट की है तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की तीन रसी दबा ले फिर तीन रसी उठाई, तीन रसी दबाई, एक रसी उठाकर तीन रसी दबाई, आखिर में एक रसी उठा ले, तो इस तरह से ये रसी हमने कंप्लेट की है, अब यहाँ पर हम हमारे अगले रसी लेंगे, तो अभी यहाँ पर हमने अठारा नमबर की रसी कंप्लेट की है, तो हमने बात के एक रशी उठा ले, फिर यहां तीन रशी दबाए और यह वाली तीन रशी उठा ले, फिर तीन रशी दबाए तीन रशी उठा ले, फिर वापस यहां तीन रशी दबाए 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 तीन रशी दब तो अभी यहाँ पर हमने 19 वे नमबर की रशी कंप्लेट की है तो हमने शुरुआत में क्या क्या है सबसे पहले शुरुआत की एक रशी दबा ले फिर एक रशी उठाए और यहां तीन रशी दबाए फिर तीन रशी उठाए तीन रशी दबा कर एक रशी उठाए आखिर में दो रसी दबा ले तो इस तर रसी ये रसी हमने कंप्लेट की है अब यहाँ पर हम हमारे अगली रसी लेंगे तो अभी यहाँ पर हमने 20 वे नंबर की रशी कंप्लेट की है तो हमने शुरुआत में क्या किया सबसे पहले शुरुआत की यहाँ दो रशी दबा ले फिर एक रशी उठाए, तीन रशी दबाए, फिर यहाँ पर पांच रशी उठाए फिर यह वाली पांच रशी दबाई तीन रशी उठाए फिर तीन रशी दबाए पांच रशी दबाए पांच रशी दबाकर तीन रशी उठाए फिर तीन रशी दबाई आखिर में एक रशी उठाकर एक रशी दबाई तो इस तर रशी यह रशी हमने कंप्लेट की है अब यह यहां पर हमने 21 नंबर की रसी कंप्लेट की है और इस रसी के साथ ही हमारी यह वाले डिजैन रिपीट होना शुरू होगी तो अब यहां पर हमें क्या करना है सबसे पहले तो यह हमारे 21 नंबर की रसी तो यह रसी हमने यह जो पहले नंबर की रसी है यही पहले नंबर की रसी फिर तीन रशी उठा कर तीन रशी दबाए तो देखें तीन रशी दबाए एक रशी उठा कर तीन रशी दबाए तीन रशी उठा कर तीन रशी दबाए याने कि अभी हमें क्या करना है अभी ये सारी रशीयों को यहां से लेकर कि यह जो दो नमबर की रसी है, यही दो नमबर की रसी हमें 22 नमबर पर repeat करने हैं, उसके बाद 3 नमबर की रसी हम 23 नमबर पर repeat करेंगे, फिर 4 नमबर की रसी 24 नमबर पर इस तरह से सारी रसी हमारी repeat होगी, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह वाली जो यहाँ पर हमारे तो यहां पर बहुत ही कम ताने हैं तो यहां पर क्या होगा कि पूरी 20 रसी तो हमारी रिपीट नहीं होगी लेकिन जितनी भी रिपीट होती है उतनी रसी हमें रिपीट कर लेनी अगर यहां पर हमारी चार पाई होती है तो यहां पर इसके बाद अगर हमारी चार पाई होती ह उसके बाद जब वापस से हम 21 नंबर पर आएंगे तो इस तरह से वापस कोई भी क्लिप या धागा लगा देंगे तो इस तरह से सारी रशियों को हमें रिपीट करना है लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है कि यहां जी यह जो शुरूत की जो भी बुनाई है यही बुनाई आपको रिपीट करते वक्त ध्यान में रखना है कि बुनाई में कोई चेंज नहीं होना चाहिए तो आपको क्या करना है हर रशि को step by step अच्छे से समझना है देखना है समझना है और फिर ही डिजाइन को रिपीट करना सुरू करना है उसके लिए आपको बार बार रशिया गिन्नी भी बढ़ेगी और रशियों को समझना भी पड़ेगा और फिर अगर confusion होती है तो आपको क्या करना है आपको वीडियो को rewind करकर वापस से पहले नमबर से देखना है तो चलिए यह वाले डिजाइन को हम रिपीट करकर पूरे पीडे को तयार कर लेते हैं यह वाले यह जो डिजाइन है यह वीडियों की डिजाइन और यहीं डिजाइन आप चारपाई में भी बना सकते हैं आपको शुरुआत में यह वाली सीक्वेंस का ध्यान रखना है और बुनाए की तो हमारे बीच रशी आएगी और यहीं 20 रशी हमारी रिपीट होगी तो उसके रिपीट कर लेनी है लेकिन हमें क्या ध्यान में रखना है कि हमें यह बात ध्यान में रखनी है कि यह जो रशी हम रिपीट कर रहे है इसमें हमें कोई चेंज नहीं करना है याने कि पहले से लेकर यहां 20 रशी है यहीं 20 रशी की जो भी बुनाई की है यहीं बुनाई हमें पर भी करनी है एक दो तीन चार आने के यह जो पहले नंबर की रसी है वो हमने 21 नंबर पर रिपीट की तो अब यहां पर क्या करेंगे हम यह जो दो नंबर की रसी है वो हम 22 नंबर पर रिपीट करेंगे फिर तीन नंबर की रसी 23 नंबर पर चार नंबर की रसी 24 नंबर पर इ we put 10 darnık और शमय और फिर भी आपको फिर नवह मारकर भी लगा सकते हैं इस तरह कोई अलग कलर का धागा भी लगा सकते हैं, ता कि आपको याद रहे कि यह वाला डिजाइन क्या हमारी काहां से हर डिजाइन में हमारा इसी तरह का होता है जब अगर कहीं भी हम यहां सेंटर निकलते हैं तो भी हम मारकर लगाते हैं और अगर कहीं भी हमारी डिजाइन रिपीट होड़े तब भी हम मारकर लगाते हैं ताकि हमें याद रहे कि हमारे डिजाइन कहां से रिपीट होती तो दे सब्सक्राइब कीजिए बाज मेरे बेल आइकोन को भी दबा देजिए ताकि मेरी हड़ वीडियो आप तक पहुँझार मुझे भी नहीं नहीं डिजाइन बनाने का मोटिवेशन मिलता रहा है वीडियो को आखिर तक देखने के लिए थन्यवाद गाइस